हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीपंकर, आपका बहुत बहुत स्वागत है CREATIVEDIPU चैनल पे। तो फ्रेंड फिर से आ गया नया वीडियो लेके। तो देख सकते हो मेरा हाथ में एक बहुत ही अच्छा खासा एक किट है, जो है कि एक 4.1 home theater kit. तो आज इस वीडियो में इस home theater kit का कनेक्शन करने वाला है, फुल डिटेल में बात करने वाला है। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के पहले मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है, जिन जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को कर लो फटाफट से सब्सक्राइब और पास में जो बेल आइकन है उसको दबा के ऑल पे सिलेक्ट करो, क्योंकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करो उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हो ये है हमारा पास 4.1 का home theater kit. तो सबसे पहले इसको ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो फिर उसके बाद देखते हैं, तो पैकेट के अंदर ऐसे कुछ है नहीं, बस हमारा main audio amplifier to 4.1 home theater kit है, ठीक है। और पैकेट के अंदर ऐसे कुछ है नहीं, तो पैकेट को करते हैं साइड। तो फ्रेंड्स देख सकते हो ये है हमारा मेन ऑडियो एम्पलीफायर 4.1 एक home theater kit, ठीक है। तो यहाँ पे जो आईसी यूज़ किया है देख सकते हो, ये 1 2 3 4 यहाँ पे आईसी यूज़ हुआ है, जो है कि TDA 2050। तो इसका नंबर देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है 2050 2050 का। यहाँ पे आईसी का ऊपर भी सेम उसी तरह से जो आईसी का नंबर है वो आप देख सकते हो। तो आईसी के ऊपर देख सकते हो यहाँ पे जो नंबर वो लिखा हुआ है 2050। तो सबसे पहले इसका प्राइस के बात कर लेते हैं। तो मेरे को लोकल मार्केट में ये मेरे को 270 रुपीज़ पड़ा है शायद। देखो मार्केट का वैल्यू ना ऊपर नीचे होता है, किसी किसी जगह पे इसका प्राइस ज़्यादा होता है, किसी में कम। तो इसका मेरे को मिला है ये 270 रुपीज़ में, और इसको आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हो। परचेस लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। और फ्रेंड्स और एक बात, यहाँ पे जो एक आईसी है 2050 का एक आईसी है, एक आईसी से आपको 35 वाट तक मिलता है। इसको कनेक्शन करने के लिए कौन सा कौन सा कंपोनेंट का यूज़ करने वाला हूँ वो पहले दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले मैं पावर सप्लाई दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो पावर सप्लाई मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है 12012 का 4 एम्पियर का एक ट्रांसफार्मर, ठीक है। देख सकते हो काफ़ी हेवी ट्रांसफार्मर है, 12012 का 4 एम्पियर, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अभी यहाँ पे 4 सैटेलाइट स्पीकर का ज़रूरत होगा। तो देख सकते हो मैं यहाँ पे ए वाला एक स्पीकर है, और यहाँ पे देख सकते हो 5 वाट का एक स्पीकर है, 2 स्पीकर है सैटेलाइट, और यहाँ पे दूसरा जो 2 स्पीकर देख सकते हो यहाँ पे 2 स्पीकर है, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल 4 सैटेलाइट स्पीकर मेरे को लग जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये 4.1 है। 4 इंच का 4 ओम्स का एक सैमकॉन का ऊपर है, जो इसके साथ काफ़ी मतलब इसका बेस्ट परफॉर्मेंस देगा, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे 4 इंच का एक सैमकॉन का 4 ओम्स का एक स्पीकर है, ठीक है, ऊपर है। मैं यहाँ पे ऑडियो इनपुट देने के लिए ये वाला ब्लूटूथ मॉड्यूल यूज़ कर रहा हूँ, जो एक, एक ब्लूटूथ कार्ड है, एक B47K का डबल चैनल का एक पोटेंशियल मीटर देख सकते हो, ये एक डबल चैनल का पोटेंशियल मीटर है। और दूसरा फ्रेंड आप लोग को ज़रूरत होगा यहाँ पे B100K का सिंगल चैनल का एक पोटेंशियल मीटर है। तो कनेक्शन करने के पहले मैं थियोरेटिकल बात बता देता हूँ कहाँ पे कौन सा चीज़ लगेगा।
तो ये है हमारा मेन बोर्ड, ठीक है। तो मैं डिटेल में बोलने का कोशिश करूँगा, आप ध्यान से सुनना और देखना भी। तो देखो ये हो गया मेन बोर्ड हमारा। तो राइट साइड में देखो यहाँ पे लिखा हुआ है स्पीकर, तो यहाँ पे हम लोग को जो चारों सैटेलाइट स्पीकर है वो लग जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो जो पिन है एक दो तीन चार पाँच छः, तो मिडिल में यहाँ पे एक जो मिडिल वाला पॉइंट है और यहाँ पे जो मिडिल वाला पॉइंट है, ये दोनों पॉइंट है स्पीकर का कॉमन वाला पॉइंट। मतलब सोचो यहाँ पे दो स्पीकर है, एक या दो, इस दोनों स्पीकर का जो नेगेटिव जो दो वायर होगा वो शॉर्ट होकर मिडिल में आएगा और दूसरा जो दोनों स्पीकर का नेगेटिव दो वायर कॉमन हो जाएगा वो यहाँ पे हो जाएगा। फिर चारों का एक एक वायर, ये पहला स्पीकर का पॉजिटिव यहाँ, दूसरा वाला स्पीकर का पॉजिटिव यहाँ, तीसरा वाला स्पीकर का पॉजिटिव यहाँ पे लग जाएगा और चौथा वाला स्पीकर का पॉजिटिव यहाँ पे लग जाएगा। तो यहाँ पे चारों स्पीकर का कनेक्शन हो जाएगा। ये वाला एक आईसी है, ये वाला आईसी है, तो एक आईसी से दो सैटेलाइट स्पीकर चलेगा, ये वाला आईसी से भी दो सैटेलाइट स्पीकर चलेगा। और ये दोनों जो आईसी है, इस दोनों आईसी को ब्रिज में कन्वर्ट करके यहाँ पे बस एक ही ऊफर का कनेक्शन है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे अभी सबवूफर में आते हैं, ठीक है। तो ये हो गया स्पीकर का और सबवूफर का। तो सबवूफर का देख सकते हो ये वाला जो दो पॉइंट है, यहाँ पे हमारा जो ऊफर का दो पॉइंट रहेगा पॉजिटिव एंड नेगेटिव, वो दो पॉइंट यहाँ पे लग जाएगा। तो इसका भी कनेक्शन थोड़ा देख लेते हैं। तो देखो यहाँ पे जो चार नंबर पिन ए वाला है और इसका चार नंबर पिन ए वाला है, तो इस दोनों पिन का ए वाला देख सकते हो यहाँ पे कनेक्शन हुआ है और दूसरा वाला चार नंबर पिन का ए वाला, तो इस दोनों हो गया हमारा ऊफर का। देख सकते हो इस दोनों वाला पॉइंट ऊफर का है, यहाँ पे देख सकते हो ऊफर का है, ब्रिज में है, ये दोनों आईसी ब्रिज में लगा हुआ है और यहाँ पे हमारा ऊफर का हो गया, ए वाला ऊफर का। अभी आते हैं ए वाला पॉइंट। ए वाला पॉइंट है हमारा ऊफर को जो साउंड मतलब बेस है उस बेस को इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए, ठीक है। तो मैं कनेक्शन करने के टाइम बता दूंगा, यहाँ पे ए वाला ग्राउंड है, यहाँ पे आउट इन है, ठीक है, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे स्पीकर हो गया, ऊफर हो गया, यहाँ पे ऊफर का कनेक्शन भी हो गया कंप्लीट, ठीक है। अभी आते हैं यहाँ पे पावर सप्लाई। तो देख सकते हैं यहाँ पे तीनों पिन बहुत लंबा लंबा पिन है और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारा फुल ब्रिज रेक्टिफायर भी है, यहाँ पे डायोड लगा है, ठीक है। तो डायोड देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे कोई मतलब एकदम भी टेंशन करने का ज़रूरत है ही नहीं, यहाँ पे डायोड की तरफ देखो मत, ठीक है। यहाँ पे तीनों पॉइंट है बारह जीरो बारह दे दो, कम ख़त्म, ठीक है। और अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो तो यहाँ पे देख सकते हो फुल ब्रिज रेक्टिफायर है, यहाँ पे देख सकते हो फुल ब्रिज रेक्टिफायर है और इस रेक्टिफायर से जितना वोल्टेज आउट पे जा रहा है वहाँ पे दो कैपेसिटर होकर फिल्टर हो रहा है, ठीक है। तो वो हो गया मतलब रेक्टिफायर का। तो आप लोग को उतना देखने का ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे आप बारह जीरो बारह का पावर सप्लाई दे दो, काम हो जाएगा। तो उसके बाद फ्रेंड्स थोड़ा लेफ्ट में आप देखोगे तो ए वाला पॉइंट मिलेगा। ए वाला पॉइंट है हमारा ब्लूटूथ मॉड्यूल में पावर सप्लाई देने के लिए फाइव वोल्ट, ठीक है।
तो ध्यान से देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोग को एक L seven eight zero five का एक वोल्टेज रेगुलेटर आईसी देखने को मिलेगा, ठीक है। ये वोल्टेज रेगुलेटर आईसी है, इसका राइट साइड वाला है हमारा आउट का, तो देख सकते हो राइट साइड वाला आउट वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट यहाँ पे कनेक्शन है, ठीक है। देख सकते हो आप ध्यान से देखो, ये वाला आउट है, आउट वाला पॉइंट यहाँ पे कनेक्शन है और ये वाला ग्राउंड के साथ शॉर्ट है, ठीक है। तो बीच में यहाँ एक कैपेसिटर है जो है कि hundred mu F twenty five volt का कैपेसिटर है, ये वाला कैपेसिटर छोटा वाला, ये वाला कैपेसिटर यहाँ पे जो वोल्टेज आएगा फाइव वोल्ट उसको फिल्टर करने के लिए, ठीक है। ये वाला भी पॉइंट क्लियर है, तो इतना काफ़ी हो गया। अभी लास्ट में आता है, यहाँ पे लिखा हुआ है फिर भी साउंड करके, यहाँ पे हमारा सिंपली से हमारा जो ब्लूटूथ मॉड्यूल से जो आएगा ग्राउंड राइट और लेफ्ट, तो यहाँ पे ग्राउंड और राइट और लेफ्ट आप लगा दो, बस यहाँ पे काम ख़त्म। तो सबसे पहले मैं ले लूँगा हमारा बारह ज़ीरो बारह का ट्रांसफार्मर। तो बारह ज़ीरो बारह का ट्रांसफार्मर देख सकते हो यहाँ पे तीन वायर है, बारह ज़ीरो बारह। तो सिंपली से जिस तरह से मैं बताया था, यहाँ पे बारह ज़ीरो बारह का पीछे देख सकते हो बारह ज़ीरो बारह, यहाँ पे तीनों कनेक्शन कर लेंगे, ठीक है। तो चलो कर लेते हैं। तो फिर देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो ट्रांसफार्मर है बहुत ही अच्छा तरह से यहाँ पे कनेक्शन कर दिया हो, ठीक है। तो उसके बाद आता है हमारा ऑडियो इनपुट। तो यहाँ पे ऑडियो इनपुट करने के लिए ये वाला ब्लूटूथ मॉड्यूल मैं यूज़ कर रहा हूँ और उसके साथ मास्टर वॉल्यूम के लिए यहाँ पे वी फोर्टी सेवन का डबल चैनल का एक पोटेंशियल मीटर यूज़ कर रहा हूँ। तो सबसे पहले हम लोग को क्या करना होगा, पोटेंशियल मीटर को कुछ इस तरह से हम लोग को मतलब हाथ में पकड़ना होगा, ठीक है। पकड़ने के बाद अभी जो लेफ्ट मतलब इस साइड में जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, तो इस साइड ये लेफ्ट साइड वाला दो पिन को आपस में शॉर्ट कर देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे <laughs> हाथ से कर रहा हूँ, ठीक है। देख सकते हो कुछ इस तरह से आप लोग को लेफ्ट साइड वाला दो पिन को आपस में शॉर्ट कर देना है। तो ए वाला पिन हो गया हमारा ग्राउंड का, ठीक है। मिडिल वाला हो गया आउट का और राइट वाला हो गया इन का। इसमें इन आउट किस तरह से होता है वो भी मैं डिटेल में बता देता हूँ। तो सबसे पहले ए वाला ग्राउंड का है, तो ग्राउंड के लिए यहाँ पे हम लोग को इस तरह से दो ब्लैक वायर लेना है और दोनों ब्लैक वायर को यहाँ पे सोल्डरिंग कर देना है, ठीक है, शॉर्ट करने के बाद। तो चलो इसको सबसे पहले सोल्डरिंग कर देता है। तो देख सकते हो बहुत ही अच्छे तरह से यहाँ पे सोल्डरिंग कर दिया दोनों वायर को। तो अभी करना क्या है, अभी इस पोटेंशियल मीटर एक वायर को, पोटेंशियल मीटर से एक वायर को, ब्लैक वायर को यहाँ पे हमारा जो आ, हमारा ब्लूटूथ मॉड्यूल है, ब्लूटूथ मॉड्यूल में देख सकते हो यहाँ पे आप लोग को राइट लेफ्ट और ग्राउंड देखने को मिलेगा। तो इस ब्लैक वायर को ये जो हमारा ग्राउंड वाला पॉइंट है, इस ग्राउंड वाला पॉइंट में सोल्डरिंग कर देना होगा, ठीक है। तो चलो यहाँ पे सबसे पहले सोल्डरिंग कर देते हैं। तो देख सकते हो ग्राउंड का एक पॉइंट में यहाँ पे सोल्डरिंग कर दिया ग्राउंड के साथ। अभी दूसरा पोटेंशियोमीटर का दूसरा जो वायर है, ये वाला वायर ब्लैक वायर, ये वाला वायर कनेक्ट कहाँ कनेक्शन होगा, ये वाला वायर कनेक्शन होगा हमारा जो देख सकते हो ये वाला पॉइंट है ऑडियो इनपुट के लिए। तो इस ऑडियो इनपुट में जो मिडिल वाला पॉइंट है देख सकते हो यहाँ पे राइट लेफ्ट और ये वाला मिडिल वाला, तो ये वाला है ऑडियो ग्राउंड का। तो यहाँ पे जो दूसरा ब्लैक कलर का वायर है पोटेंशियोमीटर से, तो यहाँ पे इसको सोल्डरिंग कर देना होगा मिडिल में। तो चलो इसको यहाँ पे सोल्डरिंग कर देते हैं। तो फिर देख सकते हो यहाँ पे जो ग्राउंड वाला पॉइंट है बहुत ही अच्छे तरह से सोल्डरिंग कर दिया। अभी बाकी है राइट और लेफ्ट। तो देख सकते हो यहाँ पे जो पोटेंशियल मीटर है पोटेंशियल मीटर में यहाँ पे दो रेड वायर दो वाइट वायर लगाना है। किस तरह से, ये दोनों ऊपर के दो पॉइंट में हम लोग को लगाना है दोनों रेड वायर और नीचे की तरफ इस दोनों पॉइंट में हम लोग को लगाना है दो वाइट वायर। तो सबसे पहले चारों वायर को कनेक्शन कर लेते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे चारों वायर कनेक्शन कर दिया। तो अभी करना क्या है, अभी जो देख सकते हो राइट साइड वाला जो पॉइंट है, तो इस राइट साइड का जो रेड कलर का वायर है, ये वाला वायर हमारा ब्लूटूथ मॉड्यूल में राइट में लगा देंगे और जो वाइट कलर का वायर है, ये वाला वायर हमारा ब्लूटूथ मॉड्यूल में लेफ्ट वाला पॉइंट में लगा देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले राइट साइड वाला जो दो पॉइंट है इस ब्लूटूथ मॉड्यूल में कनेक्शन कर लेते हैं, ठीक है। चलो, तो देख सकते हो बहुत ही अच्छे से यहाँ पे ब्लूटूथ मॉड्यूल में तीनों पॉइंट कनेक्शन हो गया। अभी देख सकते हो इस पोटेंशियल मीटर में मिडिल वाला जो दो पॉइंट है, यहाँ पे दो वायर कनेक्शन करके रखा हूँ। ये दोनों पॉइंट हमारा जो किट है, इस किट में देख सकते हो ये वाला हमारा तीनों पॉइंट है, तो मिडिल वाला तो काम हो गया। तो इस तीनों पॉइंट के दोनों साइड में यहाँ पे देख सकते हो ये वाला एक साइड, ये वाला एक साइड, इस दोनों साइड में रेड वाला वायर राइट साइड के लिए और वाइट वाला वायर लेफ्ट साइड के लिए, तो इस दोनों वायर को इस दोनों पॉइंट में कनेक्शन कर देना होगा, ठीक है। तो चलो इसको भी कर लेते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे तीनों वायर इसके साथ भी बहुत अच्छा तरह से कनेक्शन हो गया, यहाँ पे ब्लूटूथ मॉड्यूल में भी बहुत अच्छा तरह से कनेक्शन हो गया, यहाँ पे हमारा पोटेंशियल मीटर भी कनेक्शन हो गया। तो इसी के साथ हमारा जो ऑडियो इनपुट का जो पॉइंट है वो बहुत ही अच्छे तरह से कनेक्शन हो गया विथ पोटेंशियल मीटर। तो अभी बारी आता है स्पीकर का। तो हमारा सबसे पहले जो चारों स्पीकर है सैटेलाइट स्पीकर, उसको ले लेते हैं चुटकी से। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा चारों स्पीकर आ गया। तो फ्रेंड्स स्पीकर में आप देख सकते हो यहाँ पे नेगेटिव और पॉजिटिव है, यहाँ पर भी नेगेटिव और पॉजिटिव है। तो हम लोग को क्या करना होगा, दोनों स्पीकर का नेगेटिव, तो ये वाला स्पीकर है और ये वाला स्पीकर है, इस दोनों स्पीकर का नेगेटिव में दो ब्लैक वायर कनेक्शन करके रखा हूँ, देख सकते हो, ठीक है। तो इस दोनों ब्लैक वायर को आपस में शॉर्ट कर देना होगा, ठीक है। तो चलो सबसे पहले यहाँ पे दो ब्लैक वायर, मतलब इस स्पीकर का नेगेटिव और इस स्पीकर का नेगेटिव, दोनों स्पीकर का नेगेटिव को आपस में शॉर्ट कर देना होगा, ठीक है। तो चलो इसको कर लेते हैं। तो देख सकते हो स्पीकर का दो नेगेटिव शॉर्ट कर दिए, यहाँ पे दो पॉजिटिव साइड बाकी है। तो अभी क्या करना होगा, देख सकते हो मैं दो स्पीकर लगा के दिखा रहा हूँ, आप यहाँ पे चारों स्पीकर सेम उसी तरह से करना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हो स्पीकर का पॉइंट है, तो स्पीकर का पॉइंट में देख सकते हो ये वाला तीन पॉइंट, तो सेम उसी तरह से घुमा लेंगे तो यहाँ पे हमारा हो गया ये वाला तीन पॉइंट। तो क्या करना होगा, यहाँ पे जो दोनों स्पीकर कॉमन वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट शॉर्ट हो जाएगा मिडिल में, ठीक है। ये तीनों है, ठीक है, तो मिडिल में कॉमन वाला लग जाएंगे। तो चलो मिडिल में सबसे पहले एक ठो लगा देते हैं, ठीक है। तो देख सकते हो यहाँ पे दोनों कॉमन को मैं मिडिल में लगा दिया। और अभी एक स्पीकर का पॉजिटिव एक साइड में, दूसरा स्पीकर का पॉजिटिव दूसरा साइड में लगा देंगे, ठीक है। तो चलो दोनों स्पीकर को दोनों साइड में लगा देते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक स्पीकर और यहाँ पे दूसरा स्पीकर, दोनों स्पीकर बहुत ही अच्छे तरह से यहाँ पे कनेक्शन हो गया।
तो देखो यहाँ पे बहुत ही अच्छे से कनेक्शन हो गया। तो अभी क्या करना होगा, सेम इसी तरह से इस दोनों स्पीकर को भी यहाँ पे लगा देना होगा, ठीक है। तो चलो इस दोनों स्पीकर को भी यहाँ पे बहुत ही अच्छे से कनेक्शन कर लेते हैं। तो सेम उसी तरह से इस दोनों स्पीकर भी यहाँ पे लग जाएगा। किस तरह से, दोनों स्पीकर का नेगेटिव मिडिल में लग जाएगा और एक स्पीकर का पॉजिटिव राइट साइड में, दूसरा स्पीकर का पॉजिटिव लेफ्ट साइड में लग जाएगा। तो चलो इस दोनों स्पीकर को भी यहाँ पे लगा देते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे चारों स्पीकर बहुत ही अच्छे तरह से कनेक्ट कर दिया। तो यहाँ पे आपके पास ये वाला कनेक्टर है तो कनेक्टर यूज़ कर सकते हो, नहीं तो आप सोल्डरिंग कर सकते हो। तो ये हो गया स्पीकर, यहाँ पे पावर सप्लाई, यहाँ पे ऑडियो इनपुट। अभी बाकी है लास्ट में हमारा ऊफर वाला कनेक्शन। तो चलो ऊफर वाला कनेक्शन भी कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसको साइड कर लेते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे हमारा ऊफर ले लिया। ऊफर का दो पॉइंट में यहाँ पे देख सकते हो सेम उसी तरह से नेगेटिव और पॉजिटिव है। तो यहाँ पे दो वायर सबसे पहले कनेक्शन कर लेते हैं। यहाँ पे दो वायर में कनेक्शन कर दिया हूँ। और फ्रेंड ध्यान रखना यहाँ पे जितने सारे वायर है काफ़ी पतला पतला वायर है, तो यहाँ पे आप ज़रूर से थोड़ा अच्छा वाला क्वालिटी वाला वायर लगाओ। तो यहाँ पे देख सकते हो ये वाला जो ऊफर का दो वायर है, ये वाला दो वायर मैं यहाँ पे कनेक्शन करने वाला हूँ। देख सकते हो पहले मैं बताया, तो यहाँ पे दो वायर इसको फटाफट कनेक्शन कर लेते हैं। देख सकते हो यहाँ पे देख सकते हो जो पहले बताया था, तो यहाँ पे दो वायर मैं कनेक्शन कर दिया ऊफर का। तो अभी लास्ट में और एक चीज़ लगाने वाले हैं जो है कि हमारा ऊफर का वॉल्यूम को इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए यहाँ पे बी हंड्रेड के का एक पोटेंशियल मीटर। तो सबसे पहले इस तीनों पॉइंट में तीनों वायर को कनेक्शन कर लेते हैं।
तो देख सकते हो।
यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरह से तीनों वायर कनेक्शन कर दिया। यहाँ पे एक ब्लैक दो रेड, ठीक है। तो लेफ्ट साइड वाला जो ब्लैक कलर का वायर है इसको कहाँ लगाना है, तो ये वाला देख सकते हो हमारा पॉइंट है, ठीक है। तो इस पॉइंट में अभी हम लोग को लेना होगा हमारा मल्टीमीटर। मल्टीमीटर में डायोड चेकर में लगाना है। देखो बीप कर रहा है तो इसको यहाँ पे रख रहा है, ठीक है, सिंपली से। और रखने के बाद अभी देखो यहाँ पे एकदम मिडिल वाला में, मिडिल वाला तो नहीं होगा, दोनों साइड में देखो ये वाला साइड में लगा के बाद ये वाला बारह जीरो बारह का है, तो मिडिल वाला जीरो वाला पॉइंट में लगाएंगे तो देखो बीप नहीं हो रहा है, तो ये वाला नहीं, तो एकदम राइट साइड वाला लगाएंगे तो देख सकते हो यहाँ पे बीप हो रहा है, ठीक है। तो जिसमें बीप हो रहा है वो वाला पॉइंट हमारा पोटेंशियल मीटर का लेफ्ट साइड वाला पॉइंट हो जाएगा, ब्लैक कलर का वायर, मतलब जिसमें ग्राउंड है। तो इसको घुमा लेंगे तो देख सकते हो ये वाला पॉइंट, ये इसमें तीनों पॉइंट है, एक दो तीन, तो ये वाला ग्राउंड है, ठीक है। देख सकते हो ग्राउंड है कहाँ पे है, यहाँ पे, तो इसका ग्राउंड है, ये वाला बीप कर रहा है। तो ये ग्राउंड के साथ हमारा पोटेंशियल मीटर का लेफ्ट साइड वाला वायर कनेक्शन हो जाएगा, मिडिल वाला मिडिल में और ये वाला वायर लेफ्ट साइड में। तो इस तीनों वायर को यहाँ पे कनेक्शन कर लेते हैं। लास्ट में एक ही कनेक्शन बाकी है जो है कि हमारा ब्लूटूथ मॉड्यूल का पावर सप्लाई का कनेक्शन। तो इस ब्लूटूथ मॉड्यूल में पावर सप्लाई देने के लिए देख सकते हो जहाँ पे जी एन डी है वहाँ पे नेगेटिव और जहाँ पे फाइव वी है वहाँ पे पॉजिटिव लगाना है।
तो पॉजिटिव और नेगेटिव फाइंड करने के लिए आप पावर सप्लाई दे के देने के बाद यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव फाइंड कर सकते हो, नहीं तो इस कैपेसिटर का नेगेटिव के साथ ब्लूटूथ मॉड्यूल का नेगेटिव और इस कैपेसिटर का पॉजिटिव के साथ ये वाला पॉजिटिव लगा दो, काम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दो वायर, यहाँ पे दो वायर लगाने के बाद इस दो वायर में कनेक्शन कर दो, पूरा कनेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। तो इसी के साथ हमारा पूरा कनेक्शन होता है कंप्लीट। तो चलो ये वाला दोनों वायर लगाने के बाद जो पूरा सिस्टम है इस सिस्टम को चेक कर लेते हैं, ठीक है। चलो
तो देख सकते हो यहाँ पे जो पूरा कनेक्शन है ये कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे मैं ट्रांसफार्मर में पावर सप्लाई भी दे दिया। और देख सकते हो यहाँ पे ब्लूटूथ में भी यहाँ पे कनेक्शन आ गया, देख सकते हो अभी बीटी मोड में ऑन है, तो मतलब ब्लूटूथ अभी कनेक्टेड है। तो चलो अभी एक सॉन्ग प्ले करके देखते हैं कितना अच्छा खासा आउटपुट हम लोग को मिल रहा है। तो देख सकते हो यहाँ पे मैं तो एक सॉन्ग प्ले कर दिया, फिर भी यहाँ पे कोई साउंड नहीं आ रहा है क्योंकि यहाँ से मैं साउंड को एकदम लो करके रखा हूँ। तो चलो धीरे धीरे साउंड को करता है इंक्रीज़, देख सकते हो यहाँ पे साउंड आना स्टार्ट हो गया। तो अभी जो आ, मतलब हमारा जो बेस वाला पोटेंशियल मीटर है ये वाला है, आ, जो ब्लू कलर का यहाँ पे नॉब है, तो इसका भी ज़ीरो करके रखा है। और ये वाला जो ग्रीन कलर का है तो ये वाला हमारा आ, फुल मतलब मास्टर वॉल्यूम है। तो चलो मास्टर वॉल्यूम को इंक्रीज़ करते हैं। वैसे तो मास्टर वॉल्यूम को इंक्रीज़ करने के बाद यहाँ पे चारों स्पीकर, सैटेलाइट स्पीकर बहुत ही अच्छा तरह से काम कर रहा है। यहाँ पे थोड़ी बहुत मैं ऐसा कागज़ रखा हूँ, देख सकते हैं थोड़ा वाइब्रेट करेगा। तो ये तो सैटेलाइट स्पीकर बहुत ही अच्छे तरह से काम कर रहा है। तो चलो अभी जो बेस है इस ऊपर में वो मतलब हमारा पोटेंशियल मीटर से इसको इंक्रीज़ करते हैं वॉल्यूम को। अभी करते हैं मास्टर वॉल्यूम को इंक्रीज। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से जो पूरा कनेक्शन है कंप्लीट होता है और आप घर पे बहुत ही अच्छा तरह से एक 4.1 home theater kit को लेके एक बहुत ही अच्छा खासा home theater बना सकते हो। तो फ्रेंड आज का वीडियो कुछ यहाँ तक था। वीडियो को अच्छा लगा तो फिर वीडियो को लाइक कर सकते हो, नहीं लगा तो फिर डिसलाइक कर सकते हो। डिसलाइक क्यों कर रहे हो कमेंट्स इसमें ज़रूर बताना। तो चलिए फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब से ले गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।